Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? आज की इस वीडियो में डिसक्स करने वाले हैं PF Final Settlement Online कैसे करें तो इस वीडियो में पूरा डिसक्स करेंगे आज के वीडियो इंपोरेंट वीडियो है एक PF में में बरें आपके लिए और जो भी PF में requirement documents होगे जो भी कितने दिन में claim होगा पूरी online कैसे process करें तो सभी इस वीडियो में डिसक्स करने वाले हैं और दोस्तों अभी तिक आपने मर्चल को सब्सक्काइब नहीं है सब्सक्काइब जूर कीजिए जो इस वीडियो के माधियम से आप निकाल सकते हैं तो इस वीडियो में जो पहले मैं तीन पॉइंट डिसक्स करूंगा पहला है कि फोर्म 19 के लिए required documents कोन से होते हैं 10C के लिए फिर ओवर online claim के लिए क्या-क्या requirement होती है फिर हम claim को online कैसे apply करेंगे तो इस वीडियो में डिसकस गरेंगे तो पहला हमारा जो point रहेगा वह point है कि हमारा requirement for availing online claim service करना है तो उसके लिए क्या mandatory होना चीए उसके लिए पहले आपका UN to be activated आपका UN activate होना चीए अगर अभी तक आपके आपना UN active नहीं क्या तो UN active के जिए मैं description में आपको link देंगा जिसे आप आपना UN active कर सकते हो फिर second लिए UN to be with अधार आपका अधार verify होना चीए अधार link होना चीए और second bank account भी था FC code आपकी KYC update होना चीए और तीसरा है कि अधार to be linked with the mobile number आपका अधार में mobile number update होना चीए और जो mobile number update है वो 2 नहीं चीए तो फोर्म कैने फिर्ट आपके 2 months of living the job or on retirement यह जो फोर्म 19 फोर्म आप अपलाई online करोगे तो आप जोप छोड़ने के दो मन्त बाद में आप अपलाई कर सकते हो लोग डेट अपकी दो मेंथ जैसे आपने तरीस में डाले तो आप 30 जुलाई के बाद में आप अपना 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 अप्लाई कर सकते हो नेक्स देट जोइन और डेट वाजिट ओंबर इन इन देट एपने अपने अप्टेट कर सकते हो तो आपको पैन करना यूवड करना अपने में बाद कर लिंद के बाद में अपने सब्सक्राइब कर सकते हैं अपके अधार कार अधार आपकी अधार कारन और फिर अधार कर से मूबाइल लेडेट हो लिए जोड़ी आप नोकरी की छोड़नाई वाल दो मंद आप अपना पैसा निकाल सकते हो नेक्स्ट जो इंपोटेंट पॉइंट हमारा रहेगा पॉइंट रिमोबर वाइल फॉर्म 10C तब 10C भी एक फुल और फॉर्म 10C का पैसा निकाल सकते हैं आपका हम जो 10C वाला पैसा तभी नहीं का सकते हैं तो आपके स्टेंट वाला पैसा तभी नहीं का सकते हैं आपके स्टेंट का पैसा निकाल सकते हैं तो यह अगर आप 10 साल होगे पैसा अपना पैसा पैसा आप आप आपको पैसा निलेगी जबाब की एज हो जाए माला 58 होते ही आपको अप्लीकेबल अप्लाई कर सकते हो नेक्स्ट मेंबर सुट नोट भी वरकेंग परजेंट लिए अन्यानी एस्टब्सक्राइब जरू कि आपको स्टार्ट करते हैं को क्यों पर आपको पैस्टर कोड़ने के बाद में आपको साइन पर किलिक करने आपको जो पोटल वोपन हो जाए आपको अपना नाव फादर नेंव सब अबेट नहीं आपको पर आपको सब्सक्राइब करना हो अपनी कीवाईसी चेक करना कि मेरी आपको अपलोड करने वाले प्लूड करने गलत अप्डेट कर सकते प्रोपर बेट है नहीं है तो इसका अपडेट करने बाद में आपको 9-30-1919 प्रोसेस पर आपको प्रोसेस पर आपको प्रोसेस पर ओन्लान कलेंप पर करने को बोलेगा पर आप पर आपको दिखाएदर करने के ऐसे बाद में पर आपको प्रांट करना पड़ेगा कि मेराया मंट पचाशन जाद है वो सर्विस पांट से कम है तो मुझे लिए गनाप 15 जी इसके लिए परिप्रिप बनाओं बनाया हुआ कि इसमें आपको नाम नमर और डेट बर्थ अडरेस पिर कितना माल्स आपको पर इसमें कितने इंकम है किस में प्रेसा निकार रहे है पहरा फिर आपको प्यस नमर लिकेन आपना फिर आपके करें के सबस्क्राइब अपना अपना या एपना अड्रस ना में जो कि आपका लोकल डेर्स है इसमें आपको यहां पे चेक अपना किसा आपको फ्लोड करिंद नी करेक्ष होना चाईए इसमें प्रिंटेबल साफ दिखाई थे जरह नाम और यहां और वयर काऊंट नुम्डर अब ग्राइब कर सकते हैं अब कर दो प्रोंड पर से नवर्य कर सकते हैं आपने प्रोसेश्जिंग वह बहुत प्रोसेशिंग आपको फिर कलेंट करना पड़ेगा तो मैं को फोलाइज करना फोल्हंत करने वार्ट नहीं आपको उपडेट करना है श्यम आपणा श्यम एडर्स आपडेट करना शैम आपलाई हो जाएगा तो यसे आपको पूरा पैसा निकल जाएगा कि फाइन से नहीं फॉर्म 30 दिन के अंदर आपका क्लें अपको पैसा आपके अकाउंट में जाएगा इसके अगर नहीं आता तो मैंने आज़री आपको बताया है कि आपके गिरिमेंस रजेशिट कर सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो में इतना है मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको लिए हेल्प हो लोगा और कैसा लगा आज कोमेंट करके जुरू बताएं फिर भी कोई प्रभलो मारे तो आपको आपको अवलेपल मिल जाएं तो थैंक्यू धन्यवाद